Hi guys, welcome to today's video. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Travel के बारे में, यानी कि अगर आप Australia में हैं और आपके पास अपना ट्रांसपोर्ट नहीं है, अपनी कार, अपना व्हीकल नहीं है, तो आप Travel कैसे करेंगे और किस तरह से आप उस Travel के ड्यूरेशन में अपनी मनी सेव कर सकते हैं। तो यही सारी बातें आज की वीडियो में मैं करने वाली हूँ। तो आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको हमारी वीडियोस देखना अच्छा लगता है और अगर आपको लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। इस वक्त Australia में पेट्रोल बहुत महंगा है, बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, more than two dollar per litre का प्राइस है इस वक्त Australia में। सिटी में भी यहाँ पे पार्किंग का बहुत प्रॉब्लम होता है और पार्किंग मिलना बहुत मुश्किल होता है, और अगर आपको मिल भी जाती है तो इट्स वेरी कॉस्टली। तो फिर बेस्ट होता है पब्लिक ट्रांसपोर्ट से Travel करना। तो अब पब्लिक ट्रांसपोर्ट से Travel करने के भी दो तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप बस में जाइए और पे कीजिए एंड then Travel कीजिए। एंड सेकेंड ऑप्शन होता है metro card का ऑप्शन। जी हाँ, तो ये है यहाँ का ग्रीन कार्ड। आप लोगों ने इंडिया में भी देखा होगा ना, मेट्रो के लिए हमारा metro card है, तो ये कार्ड भी बिल्कुल उसी की तरह है। और इस कार्ड को अप्लाई करना भी बहुत आसान है और इस कार्ड के बहुत सारे फ़ायदे हैं। देखिए, अगर आप Travel करते हैं और अगर आप कैश में पे करते हैं तो आपको डेफिनेटली जो अमाउंट है, जो मनी है, वो ज़्यादा देनी पड़ेगी। और अगर आपके पास कार्ड है तो वही अमाउंट आपका रिड्यूस हो जाएगा। तो इसलिए ये जो कार्ड है ना, ये बहुत फ़ायदेमंद है और इसे जल्दी से जल्दी, जैसे ही आप यहाँ पर आते हैं ना Australia में, फटाफट से अपना कार्ड अप्लाई कर लीजिए। ये कार्ड विद इन अ वीक आपको मिल जाता है और आपको ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करने पड़ते हैं। इनिशियल में सिर्फ फाइव डॉलर लगता है इस कार्ड के लिए। तो आइए अब मैं आपको बताती हूँ कि इस कार्ड को आपको ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है।
गूगल पे जाइए और टाइप कीजिए how to apply for green card of Australia. आप चाहें तो how to apply for metro card भी लिख सकते हैं, तब भी वो चीज़ आ जाएगी। और बस उसके बाद आप देखेंगे कि आपके पास सीधा ही वेबसाइट का लिंक खुल जाता है। तो ये मेट्रो तस्मेनिया की वेबसाइट है, क्योंकि हम लोग तस्मेनिया में हैं। आप जिस भी स्टेट में हैं उस स्टेट की वेबसाइट आप खोल सकते हैं। और यहाँ पर लिखा हुआ है how do I get a green card. तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं ग्रीन कार्ड के लिए। आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, आप शॉप पे जा सकते हैं, वहाँ से ग्रीन कार्ड ले सकते हैं। तो अभी मैंने किया है ऑनलाइन वाला ऑप्शन। तो इसमें ये एक फॉर्म खुल जाता है जिसमें आपको अपना नेम एंटर करना है, आपका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और आपकी डेट ऑफ बर्थ, और जो भी आप ईमेल आईडी यूज़ करते हैं आप वो डाल दीजिए इसके अंदर, और वही सेम ईमेल आईडी आपको डालना है कंफर्म ईमेल एड्रेस में भी।
जो भी आपका फ़ोन नंबर है आप वो एंटर कर दीजिए। एंड नेक्स्ट इसका कॉलम है आपके एड्रेस का कॉलम, तो जो भी आपका एड्रेस है आप इसमें वो डाल सकते हैं। आप यहाँ पे देखिए आप एड्रेस दो हैं, एक है रेजिडेंशियल एड्रेस और एक है पोस्टल एड्रेस। अगर वैसे तो देखिए मोस्टली सेम ही होते हैं दोनों एड्रेस। अगर आपके अलग एड्रेस हैं कि आप अपना कार्ड किसी और पोस्टल एड्रेस पर मंगाना चाहते हैं तो आप वो भी एंटर कर सकते हैं। फिर यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं कि आप किस टाइप का ग्रीन कार्ड अप्लाई करना चाहते हैं। आप स्टूडेंट हैं, आप एडल्ट हैं या फिर आप कोई हेल्थ केयर वर्कर हैं, तो वो आप कोई सा भी ऑप्शन जो भी आपकी कैटेगरी को सूट करता है आप चूज़ कीजिए और आगे बढ़ जाइए। एंड then बस आपका, आपको अपनी कार्ड की डिटेल्स डालनी है। और हाँ, इसमें ये जो डिफ़ॉल्ट ट्रिप है ये होता है कि अगर आप यूजुअली एक जगह से आते जाते हैं ना, जैसे घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, तो आप वो भी ट्रिप इसमें मेंशन कर सकते हैं। और बस आप फिर अपने कार्ड की डिटेल एंटर कर दीजिए ताकि वो जो भी इसका अमाउंट है फाइव डॉलर वाला वो डिडक्ट हो जाएगा। मिनिमम अमाउंट फाइव डॉलर है। उसके बाद अगर आप ज़्यादा का टॉपअप कराना चाहते हैं तो आप वो कुछ भी अमाउंट इसमें एंटर कर सकते हैं जितना भी आप टॉपअप कराना चाहते हैं। तो बस इस तरह से सारी डिटेल्स फिल होने के बाद आप कंफर्म कर दीजिए एंड then that's it, आपका काम हो गया है ऑनलाइन का।
तो देखा आपने इस कार्ड को अप्लाई करना कितना आसान है। बस एक सिंपल सा फॉर्म भरिए, अपनी पर्सनल डिटेल डालिए और अप्लाई कर दीजिए एंड विद इन अ वीक आपको आपका कार्ड मिल जाएगा। और अगर आप चाहें तो आप शॉप्स पे जाकर भी इस कार्ड को ले सकते हैं। स्पेसिफिक शॉप्स बनी होती हैं कार्ड के लिए, मेट्रो कार्ड के लिए, तो वहाँ पर जाकर आप पे कर दीजिए और आपको वो इमीडिएटली ही कार्ड दे देते। ये जो ग्रीन कार्ड है इसके पीछे कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी होती है, कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइडेड होती है, तो वो मैं अब आपको बताती हूँ कि क्या-क्या है। जैसे कि ये ग्रीन कार्ड आप देख रहे हैं ना, तो यहाँ पर एक ये स्लॉट है, इसके ऊपर लिखा हुआ है कि ये कार्ड किसका है, किससे बिलोंग करता है। तो यहाँ पर विक्रांत ने अपना नाम लिखा हुआ है कि ये उनसे बिलोंग करता है। तो नॉर्मली लोग अपना सिग्नेचर कर देते हैं, नाम लिख देते हैं। एंड आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर भी एक कैटेगरी मेंशन है एडल्ट। जैसा कि हमने फॉर्म में देखा था जब हम फॉर्म फिल कर रहे थे कि इसमें बहुत सारे ऑप्शंस थे कि आपको किस कैटेगरी का ग्रीन कार्ड चाहिए, स्टूडेंट का चाहिए या हेल्थ केयर वर्कर का चाहिए, एडल्ट का चाहिए। तो इसी तरह से हमने जो कैटेगरी अप्लाई की थी वो थी एडल्ट, तो वो यहाँ पर मेंशन है। ये जो ग्रीन कार्ड है ये आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। कहीं पे से मेरा मतलब है कि अगर आप बस में Travel कर रहे हैं तो बस में यूज़ कर सकते हैं, ट्रेन में Travel कर रहे हैं लोकल ट्रेन्स में आप वहाँ यूज़ कर सकते हैं, ट्रैम्स में अगर आप Travel कर रहे हैं तो आप वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं। तस्मानिया में तो अभी सिर्फ बसेस हैं, ट्रेन्स और ट्रैम्स नहीं चलती हैं, तो ये सिर्फ बस के लिए यूज़ होता है। लेकिन जैसे ऑस्ट्रेलिया की दूसरी स्टेट्स हैं, विक्टोरिया, मेलबर्न, सिडनी, पर्थ, बाकी सारी जगहों पर सुविधाएँ हैं, वहाँ पर ट्रैम्स भी हैं। तो ये एक ही कार्ड जो है ना वो सब जगह वैलिड होता है। आप इस कार्ड को रिचार्ज कराकर कहीं पर भी Travel कर सकते हैं। हाँ, कार्ड का जो कलर है वो कई बार डिफरेंट होता है स्टेट टू स्टेट और किस टाइप का कार्ड है उसके अकॉर्डिंगली। इस कार्ड को यूज़ करना भी बहुत आसान है। बस जब भी आप बस में, ट्रैम में या कहीं पर भी एंटर करते हैं, वहाँ पर एक डिस्प्ले यूनिट लगी होती है जहाँ पर आपको इसको रखना होता है, टैप करना होता है और बस आप Travel कीजिए। और जब वहीं पर आप टैप करते हैं ना तो वहीं पर ये एक डिस्प्ले अलग से होता है जो बताता है कि आपके इस कार्ड में कितना बैलेंस बचा है, तो वो भी आप चेक कर सकते हैं। वहाँ पर कुछ कुछ डिस्प्लेज में ना लाइट्स होती हैं, green light, red light, yellow light. तो हर जैसे कि अगर ग्रीन लाइट है इसका मतलब you have enough balance, red light है तो वो पॉपअप करने लगेगी, मतलब कि आपका बैलेंस जो है ना वो कम हो गया है और आपको कार्ड को रिचार्ज करा लेना है।
आप अपने फ़ोन में भी metro Tas की ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और आपको जहाँ पर भी जाना है वो ट्रिप प्लान कीजिए, डेस्टिनेशन डालिए फ्रॉम एंड टू, और वो आपको सारी बसेस का नंबर, रूट और सब कुछ मेंशन कर देगा। ये देखिए यहाँ पर मैंने डाला है और ये सारी बस की डिटेल्स आ गई हैं, कौन सी बस कब जाएगी, कहाँ से जाएगी, मुझे कितना वॉक करना पड़ेगा और कब मुझे वो बस अपने डेस्टिनेशन पर पहुँचाएगी। तो इस तरह से हम प्लान कर लेते हैं। फिर यहाँ बहुत सारे ऑप्शन हैं। माई ग्रीन कार्ड, अगर आपको ऑनलाइन रिचार्ज करना है तो अपने कार्ड का नंबर और पासवर्ड डालिए और आप कर सकते हैं। नेटवर्क अपडेट्स में आपको सारी अपडेट्स मिलेगी कि कौन सी बस का रूट चेंज हुआ है या अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो वो सब आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर आप अपनी कोई भी सेटिंग अपडेट कर सकते हैं, अपनी इन्फॉर्मेशन डाल सकते हैं।
कार्ड को रिचार्ज आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं एंड अगेन शॉप पर जाकर के भी आप उस कार्ड को रिचार्ज कर सकते हैं। इस ग्रीन कार्ड का एक और बेनिफिट है वो ये कि अगर आपने लेट्स सी एक बार कार्ड को टैप किया है और आप किसी स्टॉप पर उतर गए हैं एंड सडनली आपको वापस जाना है, तो आपने दोबारा दूसरी बस ली है और वहाँ पर अगर आप फिर से कार्ड टैप करते हैं तो ये कार्ड आपका कोई भी अमाउंट डिडक्ट नहीं करेगा। यहाँ पर यह है कि विद इन 90 मिनट्स अगर आप Travel करते हैं, चाहे कितना भी Travel आप करें, तो उस केस में आपका जो अमाउंट है वो सिर्फ वन टाइम ही डिडक्ट होगा। उसके ड्यूरेशन में आपने जितनी बार भी बसेस चेंज की हैं आपका कोई भी अमाउंट नहीं लगेगा। तो ये एक बेनिफिट है कार्ड का। अगर आप कैश में पे करते हैं तो तब आपको ये बेनिफिट नहीं मिलेगा, ये सिर्फ और सिर्फ कार्ड के केस में है।
बसेस को पहचानना भी बहुत आसान है। ऊपर आप देख रहे हैं ना, डिस्प्ले पे लिखा हुआ है लीना वैली एंड नंबर है 551। तो ये रूट और बस का नंबर दोनों मेंशन है ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो और आप इजीली Travel कर सकें।
और देखिए, अगर आपका कार्ड मिस हो जाता है, खो जाता है, तो भी आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप या तो इसे ऑनलाइन ब्लॉक कर सकते हैं या फिर अगेन आप शॉप पर जाइए और वहाँ पर अपनी डिटेल्स दीजिए और वो इमीडिएटली आपका कार्ड ब्लॉक कर देंगे और आपको एक नया कार्ड इशू कर देंगे। So that's all for today's video guys. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और please press the bell icon ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए आपको नोटिफाई होता रहे। That's all for today's video. Bye bye, take care. जल्दी ही मिलूंगी आपसे फिर से एक नई वीडियो के साथ।